हेलो गाइस, सो कैसी चल रही है टर्म टू की प्रिपरेशन आप लोगों की? हाँ, बहुत बहुत स्वागत है आपका adda247 school में, और मैं साक्षी आज लेकर आई हूँ आपके लिए easy way to solve numericals on ideal gas equation, है ना। तो देखो भाई, ये जो टॉपिक है ना हमारा ideal gas equation का, ये आता है states of matter चैप्टर में, है ना। आप सबने states of matter चैप्टर पढ़ा है, और जब भी हम states of matter पढ़ने जाते हैं, है ना, सबसे important topic states of matter का क्या आता है हमारे पास? Ideal gas equation, है ना। देखो अब होता क्या है ना कि जब ideal gas equation की हम बात करते हैं और हम ये सोचते हैं कि भाई इस टॉपिक पे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, है ना, तो एक ही तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, वो है न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस, है ना। तो ये जो टॉपिक है इसमें क्या है, हमारे पास एक बेसिक सी इक्वेशन होगी और उस इक्वेशन पे बेसिस, उस इक्वेशन के बेसिस पे हमें क्या सॉल्व करने होंगे, हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करने होंगे, राइट। <clears throat> अब होता क्या है ना, प्रॉब्लम क्या है, जब भी हम ये सोचते हैं, ये हम सुनते हैं कि भाई numericals आ सकते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, हम सोचते हैं यार छोड़ दो इस टॉपिक को, numericals तो हमसे हो नहीं पाएंगे, है ना। क्यों? क्योंकि numericals में तो आ गया मैथ्स, है ना। और हमारा माइंडसेट तो ये होता है भाई, टेंथ तक जब हम पढ़ते हैं ना chemistry, तो हमें क्या लगता है कि भाई chemistry क्या है, chemistry is all about acid, it is all about bases, है ना, केमिकल रिएक्शंस। तो chemistry का जो माइंडसेट है हम लिमिट कर लेते हैं कि भाई chemistry में हमें क्या पढ़ना होगा, chemistry में हमें सिर्फ पढ़ना होगा केमिकल रिएक्शंस के बारे में, है ना। बट प्यारे बच्चों, chemistry is not only about the chemical reactions, है ना। इसमें क्या है, इसमें हमारे पास मैथ्स तो रहेगा ही, है ना, मैथ्स तो इंटीग्रल पार्ट है किसी भी सब्जेक्ट का, है ना। तो डरना नहीं है हमें, घबराना नहीं है, ये नहीं सोचना कि numericals तो हमसे हो नहीं पाएंगे, बिल्कुल होंगे, है ना। क्यों नहीं होंगे, बिल्कुल होंगे, राइट। क्योंकि मैथ्स में, chemistry में कोई बहुत हार्ड एंड फास्ट मैथ्स नहीं लगता, है ना। मैंने आपको ये नहीं कहना कि भाई डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन लगा दो, है ना, है ना। तो इसमें हमें बस क्या करना है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, है ना। इतना तो आप सब लोग यार जानते होंगे, है ना, इतना तो बहुत अच्छे से तुम लोग समझते हो प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड कैसे करते हैं। तो बस इतने से ही मैथ्स की तो जरूरत है chemistry में, है ना। एक simple linear equation in one variable को कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, ये आपको सॉल्व करना आता है। तो अगर इतना आपको आता है तो फिर न्यूमेरिकल से घबराने की क्या बात है, है ना। तो आज का जो हमारा लेक्चर होगा बच्चों, उसमें हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि इस टॉपिक पे बेस्ड क्या-क्या पॉसिबल numericals आपसे पूछे जा सकते हैं और उनका अप्रोच क्या होना चाहिए, उन numericals को सॉल्व करने के लिए हमें दिमाग कैसे लगाना है, है ना। रटना नहीं है, रटना नहीं है हमें numericals को, हमें ये समझना है कि अगर मुझे क्वेश्चन दिया हुआ है तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मेरा अप्रोच क्या होना चाहिए, है ना, मुझे क्या डायरेक्शन फॉलो करनी है कि मैं इजीली उसके आंसर तक पहुंच पाऊं, है ना। तो यही बस यही सब आज के लेक्चर में हम सीखेंगे, है ना। और जो हमारा आज का लेक्चर रहेगा इसमें मेरी पूरी कोशिश है कि जितने भी पॉसिबल वेज के क्वेश्चंस इस इक्वेशन पे बनते हैं, जो आपसे बोर्ड CBSE के क्वेश्चन में, CBSE के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो सारे क्वेश्चंस आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं, है ना। तो वीडियो को एंड तक देखना है आपको, राइट, और साथ के साथ नोट्स बना लेने हैं ताकि जब भी आप दोबारा उस numericals को, जब भी आप इस चैप्टर को, जब भी इस ideal gas equation के क्वेश्चंस को आप पढ़ने बैठो तो आपके पास वो numericals रहे साथ में, ठीक है। तो आप फटाफट से बस एक बार क्या कर लेंगे, फटाफट से एक बार रिवाइज कर लेंगे, फटाफट से आप एक बार रिकैप कर लेंगे कि क्या पॉसिबल वेज है क्वेश्चंस को पूछने के, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का लेक्चर, है ना। तो लेक्चर का नाम है ideal gas equation के numericals, राइट। <clears throat> चलिए भाई, सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि आइडियल गैस आइडियल गैस है क्या और ideal gas equation क्या होती है, है ना। तो जैसा कि मैंने अपने पहले के लेक्चर्स में भी बहुत बार ये एक्सप्लेन किया है कि आइडियल गैस क्या होती है हमारे पास, है ना। एक आइडियल गैस, एक परफेक्ट गैस वो गैस होती है, ठीक है, जो हर एक कंडीशन, कंडीशन से मेरा यहाँ पर क्या मतलब है, हर एक सिचुएशन, हर एक टेम्परेचर और हर एक प्रेशर रेंज पे कुछ एक, जो लॉज हैं, ठीक है, कुछ लॉज हैं हमारे पास गैसियस लॉज, जैसे कि Boyle's law, Charles law, Avogadro's law, Gay Lussac's law, इन सारे लॉज को जो इक्वेशन, जो गैस है ना, हर प्रेशर और हर कंडीशन पे फॉलो करे, उसी गैस का नाम क्या है, आइडियल गैस है, परफेक्ट गैस है, है ना। बट बच्चों एक चीज ध्यान रखिएगा कि नेचर में ये जो गैस होती है ना आइडियल गैस, ये एग्जिस्ट नहीं करती है, है ना। नेचर में क्या एग्जिस्ट करती है, नेचर में एक्चुअल एग्जिस्टेंस किसका होता है, रियल गैसेस का होता है। आइडियल गैस जैसी चीज नेचर में एग्जिस्ट नहीं करती हैं। तो पहले मैं एक छोटी सी आपको डेफिनेशन दे देती हूं कि आइडियल गैस होती क्या है, right. So ideal gas is that gas, <clears throat> an ideal gas is that gas which obeys, which obeys gaseous laws, which obeys gaseous laws at all temperature and pressures, ठीक है। हर एक टेम्परेचर और हर एक प्रेशर पे जो गैस सारे गैसियस लॉज को, सारे गैसियस लॉज कौन से गैसियस लॉज हो गए हमारे पास, Boyle's law, Charles law, Gay Lussac's law and Avogadro's law, इन सारे लॉज को हर एक टेम्परेचर प्रेशर पे जो गैस फॉलो कर रही है वही गैस हमारी क्या है, एक आइडियल गैस है, एक परफेक्ट गैस है, राइट। इस गैस का no actual existence is there, है ना। In nature we have real gases, we do not have any ideal gas, है ना। So no actual existence is possible for the ideal gases. पर पर जो एक रियल गैस होती है ना बच्चों, उसको हम बिहेव करा सकते हैं किसके जैसा, आइडियल गैस के जैसा। एक रियल गैस का बिहेवियर हम आइडियल गैस के जैसा करा सकते हैं, but at certain conditions and pressure conditions, है ना, certain temperature and pressure conditions. तो उसके बारे में हमें नहीं जानना है आज के लेक्चर में, क्योंकि हमारा आज का जो लेक्चर है वो फोकस है numericals पे, है ना।
चलिए, तो अब आप ये समझ गए हैं कि आइडियल गैस क्या होती है, ठीक है, आइडियल गैस किन लॉज को ओबे करती है। अब उन्हीं सारे लॉज को अगर मैं मिला दूं, ठीक है, उन्हीं सारे लॉज को अगर मैं मिला दूं तो मेरे पास ये इक्वेशन बनती है जिसको मैं क्या बोलती हूँ, ideal gas equation, right. This equation is known as ideal gas equation and the equation is PV is equal to nRT. PV is equal to nRT. भाई रट्टा मार लो इस इक्वेशन का, इक्वेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, सारे numericals हमारे यहीं से सॉल्व होने वाले हैं। PV is equal to nRT, जहां पे आपका P क्या होता है, P आपका होता है प्रेशर, ठीक है। प्रेशर का यहाँ पे जो हमें यूनिट लेना है, देखो इस चैप्टर में हम गलती क्या करते हैं यूनिट्स में, तो यूनिट्स का ध्यान रखना भी हमें बहुत जरूरी है। जो प्रेशर होता है उसकी यूनिट्स हमें यहाँ पे क्या लेनी है, एटीएम। अगर एटीएम में नहीं है तो आप कन्वर्ट कर लेंगे प्रेशर को किसमें, एटीएम में। V यहाँ पर हमारे पास क्या है, V here is volume, और वॉल्यूम का यूनिट आपको क्या लेना है, लीटर, राइट। <clears throat> N हमारे पास क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ मोल्स। N क्या है, नंबर ऑफ मोल्स, और नंबर ऑफ मोल्स को हम कैसे फाइंड करते हैं, गैस का गिवन मास, ठीक है, गिवन मास हमारे पास किस में रहेगा, ग्राम्स में रहेगा, divided by molar mass of the gas, है ना, molar mass of the gas आपको कैलकुलेट करना आता ही होगा, ठीक है। तो given mass upon molar mass मुझे क्या देता है, नंबर ऑफ मोल्स देता है। R is known as universal gas constant, ठीक है, R is known as universal gas constant. अब ये जो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है ना, इसकी जो यूनिट्स हैं, ठीक है, इसकी जो वैल्यू और यूनिट्स है उस पर ध्यान दीजिएगा। इसकी जो वैल्यू हमें इस ideal gas equation वाले कॉन्सेप्ट में अप्लाई करनी है, ऑल्दो कई यूनिट्स होती हैं इसकी, कई वैल्यूज होती है अलग अलग यूनिट्स में, बट मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ जो ideal gas equation के क्वेश्चंस में जो यूनिट यूज होगी वो होगी 0.0821। बट जब आप कैलकुलेशन करने जाते हैं तो आप कैलकुलेशन 0.08 से भी कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। Litre ATM per mole per Kelvin. These are the units of universal gas constant, है ना, and this is the value of universal gas constant which is equal to 0.0821 and T here is temperature. और जो टेम्परेचर है हमारा ये किस में होना चाहिए, केल्विन में होना चाहिए। इस बात का आप खास ख्याल रखेंगे कि जो आपका टेम्परेचर है, ठीक है, टेम्परेचर किस में होना चाहिए आपका, केल्विन में होना चाहिए, ठीक है। This point is very important क्योंकि हर क्वेश्चन में, लगभग हर क्वेश्चन में ना जो टेम्परेचर हमें दिया होता है वो टेम्परेचर दिया होता है डिग्री सेल्सियस में, और हम वही वैल्यू पुट कर देते हैं अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। तो ऐसा हमें नहीं करना है बच्चों, हमें जो टेम्परेचर को लेना है वो किस में लेना है, केल्विन स्केल में। इस बात का खास खास ख्याल रखिएगा, <clears throat> ठीक है। तो ये हमारी बन गई ideal gas equation. अब कुछ यूनिट कन्वर्जन्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। यूनिट कन्वर्जन्स क्या है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है, कि भाई जो 1 एटीएम होता है ना वो किसके इक्वल होता है, 760 mmHg, ठीक है। 1 एटीएम किसके इक्वल होता है, 760 mmHg।
mmHg क्या है, यूनिट है प्रेशर को मेजर करने के लिए। This is also equal to 760 torr. Torr में किसके इक्वल होता है 1 एटीएम, 760 टॉर के। और अगर मैं बार्स की बात करूं तो 0.987 बार के इक्वल होता है 1 एटीएम, है ना। यही बात अगर मैं वॉल्यूम के लिए करती हूं तो वॉल्यूम में आपको क्या याद रखना है, that 1 centimetre cube is equal to 1 ml, है ना। तो यूनिट कन्वर्जन जितना मैं करा रही हूं उतने मोर देन सफिशिएंट है, इससे ज्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं है। कोई भी क्वेश्चन उठा लीजिएगा, इसके बाहर की कोई यूनिट्स की आपको रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ठीक है। तो वॉल्यूम किस, वॉल्यूम में आपको क्या याद रखना है, 1 सेंटीमीटर क्यूब किसके इक्वल होता है, 1 एमएल के, एंड 1 डेसीमीटर क्यूब किसके इक्वल होता है, 1 लीटर के। तो बस ये दोनों दो यूनिट्स आपको याद रखनी है, है ना। चलिए अगला आता है इसमें हमारे पास टेम्परेचर, ठीक है। टेम्परेचर की अगर मैं बात करती हूँ, टेम्परेचर में आपको याद रखना है कि केल्विन कैसे कैलकुलेट करते हैं, डिग्री सेल्सियस प्लस 273। जो भी वैल्यू आपको दी हुई है किसमें, जो भी वैल्यू आपको डिग्री सेल्सियस में दी हुई है उसमें अगर आप 273 ऐड कर देंगे तो आपको टेम्परेचर मिल जाएगा केल्विन में, है ना। तो इतनी यूनिट कन्वर्जन्स अगर आप याद कर लेते हैं काम आसान हो गया और कुछ करना ही नहीं है, है ना। तो ideal gas equation हमने याद करनी है, हमने डिफरेंट यूनिट्स याद करनी है कि किस यूनिट का क्या कन्वर्जन होता है, है ना। तो जल्दी से नोट किया करिएगा, इसके बाद हम फटाफट से आगे बढ़ेंगे। <clears throat> चलिए भाई <clears throat> आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये तो हो गई हमारी ideal gas equation, है ना, कि जो भाई मेरी ideal gas equation है उसकी क्या इक्वेशन है, क्या यूनिट कन्वर्जन्स है, किस क्वांटिटी को, किस प्रॉपर्टी को हमें किस यूनिट्स में मेजर करना है, राइट। <clears throat> अगला आता है हमारे पास मॉडिफाइड ideal gas equation, है ना। तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी यहाँ पे आपको इमोजी दिख रही होगी, है ना, और एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा नाम यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, बादाम पॉइंट, है ना। तो भाई मेरा ये तरीका है बताने का कि जिससे मैं ये आपको बादाम पॉइंट का मेरा क्या कॉन्सेप्ट है ना, मैं ये भी बता देती हूँ। तो बादाम हम यूज़ करते हैं, है ना, बादाम खाते हैं, इससे हम क्या कहते हैं ना, बचपन में अभी भी आपने कहावत सुनी होगी कि भाई बादाम खाने से ना याददाश्त तेज होती है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें देखो ऐसी होती है कि हम भूल जाते हैं जब पढ़ते हैं, है ना। तो याद रखने के लिए हमें क्या ज़रूरी है, बादाम। इसीलिए मैंने इसका नाम क्या डाला भाई, बादाम पॉइंट, है ना। तो भाई बादाम पॉइंट का यहाँ पर क्या मतलब है कि हमें एक फॉर्मूला मैं यहाँ पे अभी आपको डिराइव कराऊंगी, उस फॉर्मूला को डिराइव तो मैं करा दूंगी, बट याद कैसे रखना है, प्रधानमंत्री जी डरते हैं, ठीक है, प्रधानमंत्री डरते हैं, पी प्रधान से पी, ठीक है, मंत्री का एम, ठीक है, प्रधानमंत्री एक तरफ हो गया और डरते एक तरफ हो गया। डरते में पहला साउंड आ रहा है डी, ठीक है, दूसरा साउंड आ रहा है र, ठीक है, और तीसरा साउंड क्या आ रहा है ट, डरते हैं, ठीक है। है हटा दीजिए, है का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, सेंटेंस कंप्लीट करने के लिए बस बताया गया है कि प्रधानमंत्री डरते हैं, PM is equal to DRT. यहाँ पे पी आपका प्रेशर, ठीक है, फिर वही बात है ना, फिर से पी आपका यहाँ पे क्या है, प्रेशर है, ठीक है, प्रेशर किसमें मेजर करोगे आप? एटीएम में मेजर करोगे। M here is molar mass of gas, ध्यान दीजिएगा एम क्या है? मोलर मास ऑफ गैस, और मोलर मास जो होता है उसकी यूनिट्स क्या होंगी यहाँ पे? ग्राम। डी हमारे पास यहाँ पे क्या है? D here is density of gas. जो भी गैस आप लग, यूज कर रहे हो या जिस भी गैस के लिए आप इक्वेशन अप्लाई कर रहे हो उसकी डेंसिटी, और इसकी यूनिट्स आती है हमारे पास ग्राम पर लीटर। आर आपका वही गैस कांस्टेंट है, ठीक है, जिसकी यूनिट्स आपको पता ही है 0.08 लीटर एटीएम पर मोल पर केल्विन। और टी हमारा क्या है यहाँ पे? टेम्परेचर है केल्विन स्केल में, है ना। तो देखो कितनी आसानी से हमें इक्वेशन याद हो गई। प्रधानमंत्री डरते हैं, PM is equal to D R T. ये इक्वेशन हम कई जगह पे देखो अप्लाई करते हैं, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस इस पे पूछे जाते हैं। मैं अभी अगले कुछ आ, मिनट्स में आपको इस पे क्वेश्चन भी कराऊंगी, है ना। तो ये हम इक्वेशन यूज करते हैं जब हमें मोलर मास कैलकुलेट करना हो गैस का, या फिर हमें गैस की क्या कैलकुलेट करनी हो, डेंसिटी, है ना। तो इन दो चीजों के लिए हम ये इक्वेशन यूज करते हैं। अदरवाइज हमारी जो बेसिक इक्वेशन है ideal gas equation PV is equal to nRT, वो तो हमारे साथ हमेशा ही है, है कि नहीं? बोलो बच्चों, राइट। चले <clears throat> तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हमने जान ली, है ना। अब इन दो इक्वेशंस के बेसिस पे हम देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने का अप्रोच क्या होना चाहिए हमारे पास, राइट। चलिए okay, then coming to numericals, ठीक है, numericals पे यहाँ पर हम आ गए हैं, ठीक है। तो पहला जो न्यूमेरिकल है, ठीक है, पहला जो न्यूमेरिकल है वो न्यूमेरिकल क्या है, पढ़िएगा। A sample of nitrogen occupies a volume of 1 litre at a pressure 0.5 bar at 40 degree Celsius. Calculate the pressure if the gas is compressed to 0.025 ml at minus six degree Celsius, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब पहली सबसे खास चीज जो ध्यान रखनी होती है हमें, है ना, कहीं पर भी अगर ऐसा दिया हो इस ideal gas equation या अगर हम states of matter के किसी क्वेश्चन की बात करते हैं और आपको दिया हो कि नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, क्लोरीन है, तो बाय डिफॉल्ट आपको याद रखना है कि ये गैस की बात हो रही है, और जब गैस की बात होती है तो वेदर इट इज नाइट्रोजन और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन और chlorine, they are present in the diatomic form. You can not write it as simple N. Nitrogen here means N two, oxygen means O two, hydrogen means O two. So first point to be kept in mind is the gas name whichever is provided in the question, you have to take it in the diatomic form. आपको इसको diatomic form में लेके चलना है, खाली नाइट्रोजन नहीं लिखना, एलिमेंटल फॉर्म में नहीं लिखना, डायटोमिक फॉर्म में, जिस फॉर्म में नाइट्रोजन गैस स्टेट में एग्जिस्ट करता है वो फॉर्म आपको लेकर चलना है यहाँ पर, है ना। अब दूसरी चीज, <clears throat> जब भी एक क्वेश्चन आपके सामने हो ना, आप क्या करेंगे, जैसे मैथ्स में हम करते हैं ना कि गिवन लिख लिया और टू फाइंड लिख दिया, है ना, तो हम पहले ये समझ लेंगे कि क्वेश्चन में गिवन क्या-क्या चीजें हैं, है ना। तो क्वेश्चन में हमें क्या-क्या गिवन है कि भाई नाइट्रोजन गैस है, ठीक है, उसकी जो वॉल्यूम है, इनिशियल वॉल्यूम हमारे पास कितनी है, 1 लीटर है, उसका प्रेशर हमें गिवन है और टेम्परेचर दिया हुआ है, है ना। तो पहली कंडीशन का दिया हुआ है और आगे बोल रहे हैं कि अगर गैस को हमने कंप्रेस कर दिया, मतलब गैस को हमने अगर पिचका दिया तो उसकी वॉल्यूम ये है, टेम्परेचर ये है, प्रेशर क्या होगा, है ना। तो इनिशियल प्रेशर मुझे क्या गिवन है, देखिए इनिशियल प्रेशर मुझे क्या गिवन है, 0.5 बार, ठीक है, 0.5 बार। इनिशियल जो वॉल्यूम मुझे गिवन है वो कितनी गिवन है, 1 लीटर, और इनिशियल जो टेम्परेचर मुझे गिवन है वो कितना है, यहां से देखिए 40 डिग्री सेल्सियस, ठीक। दूसरी चीज अब हम यहाँ पर देखेंगे, हमें कैलकुलेट क्या करना है, कैलकुलेट द प्रेशर, मतलब हमें नया प्रेशर कैलकुलेट करना है, हमें P2 कैलकुलेट करना है और हमें V2 दिया हुआ है कितना, 0.225 ml, और हमें टेम्परेचर जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है माइनस सिक्स डिग्री सेल्सियस। बहुत अच्छी बात। <clears throat> अब देखिए अब क्या क्या गिवन है और क्या फाइंड करना है। अब हम सोचेंगे कि भाई ideal gas equation तो मेरे को मालूम है, ideal gas equation होती है PV is equal to nRT, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर तीनों दिया है, है ना, तो मैं modified ideal gas equation use नहीं करूंगी, मैं अपनी basic ideal gas equation use करूंगी जो कि क्या है, PV is equal to nRT। तो अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या क्या है, प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर, बट ये मोल्स के बारे में और गैस कांस्टेंट के बारे में तो कोई बात नहीं की गई है ना, तो ये तो ऑलरेडी एक कांस्टेंट होता है, ठीक है। दूसरी चीज जो नंबर ऑफ मोल्स है, क्योंकि यहाँ पे उसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड नहीं है, तो हम ये मान के चल लेंगे कि भाई यहाँ पे जो नंबर ऑफ मोल्स है ना वो भी कांस्टेंट है, है ना। तो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको क्या करना होता है, जो आपकी चीजें कांस्टेंट है उनको इक्वेशन के एक तरफ लेकर जाइएगा और जो चीजें आपके पास वेरिएबल है उनको एक तरफ कर देंगे। तो प्रेशर चेंज हो रहा है, वॉल्यूम चेंज हो रहा है, अपॉन यहां से टेम्परेचर आ गया, और कांस्टेंट यहां पर क्या क्या है मेरे पास, नंबर ऑफ मोल्स कांस्टेंट है और आर की वैल्यू कांस्टेंट है, तो उसको मैं इक्वेशन के एक तरफ ले आई हूं और जो चीजें वेरिएबल है उनको एक तरफ, है ना। तो ये दोनों हमारे कांस्टेंट है। क्या मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ PV upon T is equal to some constant, ठीक है। क्या मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि P into V upon T का जो रेशो रहेगा ये किसके इक्वल रहेगा, कांस्टेंट के इक्वल रहेगा। तो जब इस तरीके से आपको दिया होगा आप अपना यहाँ पे इक्वेशन यूज कर सकते हो कि भाई ये जो वैल्यू है ना ये हमेशा ये जिंदगी भर के लिए भाई कांस्टेंट रहने वाली है, इसका कुछ नहीं बदलना है ना, इसका कुछ नहीं बदलना मतलब इनिशियल कंडीशंस में और यही फाइनल कंडीशंस में क्या रहेंगी, these will remain same in initial as well as the final conditions बच्चों, ठीक है। अब क्या करना है, अब बस वैल्यूज पुट करनी है, है ना। तो देखिए यहाँ पे जो प्रेशर है उसकी यूनिट क्या है, बार है, है ना। और हम ये जानते हैं कि 1 एटीएम किसके इक्वल होता है, 0.987 बार के इक्वल होता है।
क्योंकि 0.98 अप्रोक्सीमेटली अप्रोक्सीमेटली 1 के इक्वल ही है, तो मैं मान के चल लेती हूँ कि लगभग 1 एटीएम किसके इक्वल है, लगभग 1 एटीएम 1 बार के ही इक्वल है। तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आप डायरेक्टली बार की जगह आप एटीएम भी लगा सकते हो, कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है वैल्यूज पे, ठीक है। तो इनिशियल जो प्रेशर मुझे दिया हुआ है, जो P1 की वैल्यू दी हुई है वो मुझे कितनी दी हुई है, 0.5। मैंने P1 को यहाँ पुट कर दिया 0.5। V1 मुझे कितना दिया हुआ है, 1 लीटर दिया हुआ है, और T मुझे कितना दिया है, 40 degree Celsius. But <clears throat> as I have told you कि टेम्परेचर को आपको केल्विन में पुट करना है, है ना। तो इसको मैं क्या कर दूंगी, 40 प्लस 273, तो ये मेरे पास कितना हो जाएगा, 3, ठीक है। और 7 और 4 कितना हो गया, <clears throat> 11, ठीक है, 313। तो ये मेरे पास कितना केल्विन हो गया, 313 केल्विन हो गया। और यहां से ये हो गया माइनस सिक्स प्लस टू सेवेंटी थ्री, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, बोलो, 267, ठीक है। ये हो जाएगा मेरे पास 267 केल्विन। अब आपको बस करना क्या है, यहाँ पे T1 की वैल्यू पुट कर देंगे। T1 की वैल्यू मेरे पास कितनी है, 313 केल्विन, तो ये हो गया मेरे पास 313। This is equal to P2 V2 upon T2। P2 मुझे चाहिए, कैलकुलेट करना है। V2 मेरे पास कितना दिया हुआ है बोलो, V2 is 0.225 ml, but the problem here is ये ml में है, ये लीटर में है, तो ml को लीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, 0.225 अपॉन 1000, ठीक है। यहां से मेरे पास ये लीटर में कन्वर्ट हो गया, और लास्ट में मेरे पास जो T2 की वैल्यू है वो कितनी है, 267। आपको बस ये वैल्यू, ये इक्वेशन को सॉल्व करना है। इसमें क्या है, मल्टीप्लाई है, डिवाइड है, इतना तो हम करना जानते ही है, है ना। तो ये सारी चीजें जब हम सॉल्व कर लेंगे तो यहां से मेरे पास P2 की वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेटली 1.8 बार, ठीक है। क्योंकि P1 हमारे पास बार में था, मैं इसको भी बार में लिख देती हूँ, है ना। हालांकि मैं एटीएम में लिखूं, बार में लिखूं, कोई खास फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। थोड़ी बहुत अप्रोक्सीमेट करके अगर आप आंसर लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको मार्क्स पूरे ही मिलेंगे, है ना। हो सकता है आंसर एग्जैक्ट हो 1.79, बट अगर आपने 1.8 भी लिख दिया तो भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आपके लिए, ठीक है। तो थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेशन जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो बिल्कुल जायज है, है ना। इतनी, इतना माफ होता है, इतना आप कर सकते हो, राइट। चलिए पहला क्वेश्चन मुझे लगता है आसानी से समझ में आ गया होगा सब लोगों को, है ना। इजी सी चीज बताई, बस मैंने आपको ट्रिक क्या बताया, हिंट क्या बताया कि ideal gas equation में आप आपकी ideal gas equation को देखो और उसमें जो चीजें कांस्टेंट है उनको एक तरफ भेजो, जो वेरिएबल है उनको एक तरफ भेज दो, बस इतना सा तो करना है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिएगा, पढ़िएगा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है calculate the moles of hydrogen present in a 500 ml sample of hydrogen gas at a pressure of 1 bar and 27 degree Celsius। ठीक है, अब इस केस में देखो हमें क्या दिया हुआ है, हाइड्रोजन की बात की है, इसने पहले से ही H2 लिख दिया है ना। नहीं भी अगर इसने H2 के बारे में लिखा होता तो भी बाय डिफॉल्ट मैंने आपको क्या बताया कि आपको डायटोमिक गैस ही कंसीडर करनी है, आपको H2 ही कंसीडर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन है, इसके मोल्स फाइंड करने हैं, इसकी वॉल्यूम है मेरे पास, इसका प्रेशर है मेरे पास, और मेरे पास क्या है, इसका टेम्परेचर है, ठीक है। तो मैं लिख लेती हूँ सारी चीजें जो जो मुझे गिवन है। प्रेशर मुझे गिवन है वन बार, ठीक है। अब आप बोलोगे मैम इसमें आपने P1 P2 क्यों नहीं लिखा, क्यों? क्योंकि एक ही प्रेशर गिवन है, एक ही टेम्परेचर गिवन है, एक ही वॉल्यूम गिवन है, है ना। तो मैं यहाँ पर क्यों P1 V1 के फॉर्म में लिखूं, सिंपल मैं प्रेशर लिख देती हूँ, ठीक है। वॉल्यूम मेरे पास कितनी है, 500 ml है, ठीक है। और टेम्परेचर मेरे पास कितना है, 27 डिग्री सेल्सियस। और फाइंड मुझे क्या करना है, मोल्स, राइट। ये सारा कहानी मैंने लिख दिया कि मुझे फाइंड क्या करना है और मुझे क्वेश्चन में गिवन क्या है, राइट। ये सब मैंने यहाँ पे लिख लिया है। अब देखिए PV N और T को मिला के क्या इक्वेशन है हमारे पास, very famous ideal gas equation, PV is equal to nRT। तो प्रेशर मेरे पास देखो वन बार को आप वन एटीएम में मान सकते हो, जैसा मैंने बताया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो प्रेशर मेरे पास हो गया वन, ठीक है। वॉल्यूम जो है मेरे पास यहाँ पे 500 ml, ठीक है। इसको मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा लीटर्स में, क्यों? क्योंकि आर की जो वैल्यू है मेरे पास वो कितनी है, 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल पर केल्विन। तो मुझे यहाँ पे जो वॉल्यूम चाहिए वो किस में चाहिए, लीटर में चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से मैंने एमएल को किस में कन्वर्ट किया, लीटर में। मोल्स मुझे फाइंड करने हैं, आर की वैल्यू मेरे पास कितनी है, 0.0821, और टेम्परेचर कितना होगा, यहाँ से मैं लिख सकती हूँ 27 डिग्री सेल्सियस प्लस 273 टेम्परेचर केल्विन में आ गया, तो ये हो गया मेरे पास 300। यहाँ से बस आपको कैलकुलेशंस करने हैं। जब आप यहाँ से कैलकुलेशन कर लेंगे आपके पास जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू आएगी आपके पास नंबर ऑफ मोल्स की 0.02 मोल्स, ठीक है, 0.02 मोल्स। तो ये हमारे पास आंसर आ गया। बड़ा सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, है ना। तो बोलो भाई, लगने लगा आसान कि नहीं, है ना? कुछ आसान लगा, कुछ दुविधा सॉल्व हुई, है ना? कुछ परेशानियां मन की लग रहा है कि हाँ भाई थोड़ी थोड़ी कम हो रही है, है ना? होएंगे, हो जाएंगे हमसे क्वेश्चन, है ना? आया थोड़ा कॉन्फिडेंस कि नहीं, राइट? तो देखो कुछ नहीं है, सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड चीजें हैं आपके पास, बस आपको फॉर्मूला ध्यान देना है और यूनिट्स का ध्यान देना है, इतना सा ही तो करना है बस, है ना। तो काहे हमें घबराए, काहे घबरा रहे थे खामा खामे? न्यूमेरिकल से दूर भागते हैं बच्चे, पर पता नहीं क्यों भागते हैं, है ना। सही अप्रोच रखो, सही अपने कॉन्सेप्ट्स रखो, आसानी से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, we have to calculate the volume occupied by this much molecules of oxygen at 27 degree Celsius and pressure of 700 torr. चलिए भाई, अब इस क्वेश्चन में हमें क्या फाइंड करना है, we need to find volume, ठीक है। वॉल्यूम हमें यहाँ से कैलकुलेट करनी है।
और हमें क्या दिया हुआ है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स गिवन है, ठीक है। यहां से हमें क्या गिवन है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स मुझे कितने गिवन है, 4.045 into ten to the power 23। और मुझे यहाँ पर क्या गिवन है, ऑक्सीजन गैस पता दिख, दिख रही है मुझे यहाँ पे, और मेरे पास यहाँ पे टेम्परेचर है 27 डिग्री सेल्सियस, जिसको मैं पहले ही केल्विन में कन्वर्ट करके लिख देती हूँ, क्योंकि अल्टीमेटली जो आपको सॉल्यूशन करना है वो किस में करना है, केल्विन में करना है, है ना। तो 27 का अब तो याद ही हो गया होगा बार बार, है ना, हर बार यही वैल्यू गिवन होती है, क्योंकि इसको ना सॉल्व करना आसान है, है ना। और <clears throat> प्रेशर मुझे कितना दिया हुआ है, 700 टॉर दिया हुआ है, ठीक है। अब क्योंकि मुझे ये जो प्रेशर चाहिए वो किस में चाहिए होता है, एटीएम में चाहिए होता है, तो मैं ये जानती हूँ कि 1 एटीएम किसके इक्वल है, 760 टॉर के इक्वल है, ठीक है। तो 700 टॉर किसके इक्वल हो जाएगा, 700 torr will be equal to 1 upon seven sixty into seven hundred ATM. ये वैल्यू आ जाएगी मेरे पास प्रेशर की एटीएम में, है ना। देखो एक हिंट में क्या देती हूँ आपको, <clears throat> जब भी आप यूनिट कन्वर्जन यहाँ पे करते हो ना, तो पहले इसको सॉल्व मत करो, है ना, ये एज इट इज इक्वेशन आप पुट कर दो अपने फाइनल इक्वेशन में। इससे क्या होता है ना, यहाँ पे कैलकुलेशन में टाइम लगाओगे, फिर इक्वेशन में पुट करके टाइम लगाओगे कैलकुलेशन में, तो जब ये एज इट इज वैल्यू मैं पुट कर देती हूँ इक्वेशन में, तो बहुत सारी चीजें ऐसे कैंसिल आउट हो जाती है, है ना। तो इसलिए आसान तरीका क्या है, यहाँ कैलकुलेशंस नहीं कीजिएगा, यहाँ पे कैलकुलेशंस को एज इट इज रहने दो, ये एग्जैक्ट वैल्यू मैं पुट कर दूंगी अपनी इक्वेशन में, है ना। अब वॉल्यूम मुझे फाइंड करना है, मॉलिक्यूल्स पता है, टी पता है, पी पता है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से क्या मैं ये फाइंड कर सकती हूँ कि नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, बिल्कुल फाइंड कर सकते हैं। नंबर ऑफ मोल्स किसके इक्वल होते हैं, given number of molecules divided by Avogadro's number. तो ये वैल्यू मुझे कितनी, 0.045 into ten to the power 23 divided by 6 into ten to the power 23, right, हो गया। बताओ मोल्स आ गए, ये कैंसिल आउट हो गया। और जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, मैंने आपको बताया कि थोड़ी सी अप्रोक्सीमेशन आपको माफ है, तो इसको 4 मान लो, इसको 6 मान लो, 4 बाय 6 कितना हो गया मेरे पास अप्रोक्सीमेटली 2 बाय 3 के इक्वल हो गया कि नहीं हो गया। So this is equal to 2 by 3, या आप चाहो तो आप 2 बाय 3 को लिख सकते हो क्या, 0.67 लिख सकते हैं हम ऐसा, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्या दिक्कत है भाई, है ना। तो यहां से मुझे पता चल गया मेरे पास अप्रोक्सीमेटली ऑक्सीजन के कितने मोल्स हैं, 0.67 मोल्स हैं। चलिए अब बात करते हैं अपना क्वेश्चन सॉल्विंग पे कि हमें फाइंड करना था volume. Ideal gas equation apply कर दो, PV is equal to nRT। P की वैल्यू मेरे पास कितनी हो गई, 700 अपॉन 760, ठीक है, मैं एज इट इज पुट कर देती हूँ। V मुझे यहाँ से फाइंड करना है, नंबर ऑफ मोल्स मेरे पास हो गए 0.67, R की वैल्यू मैं जानती हूँ कितनी है 0.08, ठीक है, 21, आप 0.08 से भी कैलकुलेशन कर सकते हो, कोई घबराने वाली बात नहीं है, मल्टीप्लाइड बाय 300। तो यहाँ से बस आपको V की वैल्यू फाइंड करनी है, और जब यहाँ से आप V की वैल्यू फाइंड करेंगे अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आपको कितनी मिलेगी, 18 लीटर। अप्रोक्सीमेटली वैल्यू मैं बता रही हूँ, थोड़ा बहुत प्लस माइनस कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ दो उसको। अप्रोक्सीमेट वैल्यू भी आप लिख लोगे और साथ में बस थोड़ा सा ऐसा लिख देना कि अप्रोक्स, ठीक है, अप्रॉक्स। अगर ऐसे लिख दोगे तो वैसे कोई दिक्कत नहीं है ना, 18.2 हो, 17.8 हो, 17.9 हो, सबके रेलिवेंस में आपके पास बराबर आंसर आ गया 18 लीटर। बस बताइए, कोई डाउट, कोई मुश्किल, कोई परेशानी हो तो आप कमेंट्स में लिखकर बता सकते हैं कि मैम इस स्टेप में या इस क्वेश्चन में, इस स्टेप में मुझे समझ में नहीं आया है ना, तो <clears throat> कोई भी डिफिकल्टी आप पूछ सकते हैं, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ओहो, बड़ा सा क्वेश्चन दिख रहा है, है ना, ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन आ गया, ये तो मेरे से पक्का नहीं सॉल्व होने वाला, नहीं हो पाएगा, है ना। क्वेश्चन पढ़ना ही नहीं है, उससे पहले ही कह देना है अरे भाई बहुत बड़ा सा क्वेश्चन है, ये तो मुझसे सॉल्व होगा ही नहीं, है ना। पर ऐसे नहीं सोचना है बच्चों, अपना जो अप्रोच है, अपनी जो थिंकिंग है उसको थोड़ा सा बदलिए, है ना, उसको बदलना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, राइट। जल्दी से पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या है हमारे पास। A discharge tube of 2 litre capacity, ठीक है, एक डिस्चार्ज ट्यूब है मेरे पास। डिस्चार्ज ट्यूब का मतलब क्या हो गया, एक छोटी सी ग्लास की ट्यूब है, ठीक है, उसकी कैपेसिटी कितनी है, 2 लीटर, है ना। उसकी वॉल्यूम कितनी दी हुई है बेसिकली ट्यूब की, 2 लीटर। उसके अंदर हाइड्रोजन गैस है, ठीक है, और उसको हमने ना इवैक्यूएट करना स्टार्ट किया। इवैक्यूएट का क्या मतलब होता है, उस ट्यूब को हमने धीरे धीरे उसमें जो हाइड्रोजन थी उसको खाली करना शुरू कर दिया, till the pressure inside becomes इतना, है ना। कब तक हमने उसको इवैक्यूएट किया, तब तक हमारे पास प्रेशर कितना नहीं हो जाए, ten to the power minus five A T M नहीं हो जाए। If the tube is maintained at a temperature of 27 degree Celsius, अब उस ट्यूब को मैंने क्या किया, उस ट्यूब का जो टेम्परेचर है वो मैंने कितना मेंटेन करके रखा हुआ है, 27 डिग्री सेल्सियस पे मेंटेन किया हुआ है। So calculate the number of hydrogen molecules still present in the tube. हमें ये बताना है कि अब कितने हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स बचे हमारे पास उस ट्यूब के अंदर, है ना। सोचे क्या करेंगे अब, सोचे क्या क्या करेंगे बताइए। वॉल्यूम हमें दी हुई है, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। प्रेशर हमें दिया हुआ है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। और क्या हमें दिया हुआ है, टेम्परेचर हमें दिया हुआ है। हमें बताना है कि कितने मॉलिक्यूल्स अभी भी बचेंगे उस ट्यूब के अंदर, ठीक है। तो जो ट्यूब है हमारी उसकी वॉल्यूम हमें कितनी दी है, 2 लीटर, है ना। मैंने उसको क्या किया, उसमें से हाइड्रोजन गैस को मैंने निकालना शुरू किया, और कब तक निकाला, जब तक प्रेशर कितना नहीं हो गया, ten to the power minus five A T M नहीं हो गया। तो बस मुझे ये बताना है कि यहाँ पे प्रेशर की वैल्यू कितनी है, आपको ten to the power minus five pressure maintain करना है, यहाँ तक प्रेशर को लेकर आना है। और किस ट्यूब के अंदर के प्रेशर की बात हो रही है भाई, वो वॉल्यूम तो सेम है ना, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा कि गैस के मोल्स कम हो रहे हैं लेकिन वॉल्यूम सेम रहेगी, है ना। क्यों? क्योंकि गैस की जो वॉल्यूम होती है बच्चों वो किसके इक्वल होती है, गैस की volume is equal to volume of container. तो कंटेनर जो मेरा ट्यूब जो है, मेरा डिस्चार्ज ट्यूब, उसकी वॉल्यूम तो चेंज नहीं हो रही, उसकी वॉल्यूम तो एज इट इज मेंटेन्ड है। सो वॉल्यूम मेरे पास यहाँ पे कितनी है, 2 लीटर है, है ना। और हमारे पास जो टेम्परेचर है वो कितना दिया हुआ है, 27 डिग्री सेल्सियस, जिसको मैं सीधा सीधा फिर से क्या लिख सकती हूँ, 300 केल्विन, है ना। इस टेम्परेचर को मैं सीधा सीधा यहाँ पे क्या लिख लेती हूँ, 300 केल्विन लिख लेती हूँ। This is equal to 300 kelvin. और मुझे क्या फाइंड करने हैं, नंबर ऑफ हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स। तो मतलब बेसिकली मुझे क्या फाइंड करना है, मुझे नंबर ऑफ मोल्स फाइंड करने हैं। तो PV is equal to nRT, again हमारी जो बेसिक इक्वेशन है, P जिसमें कितना है इतना, V कितना है इतना, N की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है, R की वैल्यू मैं जानती हूँ कितनी है 0.0821 और T मेरे पास कितना हो गया यहाँ से 300। ठीक, अब यहाँ से मैं मॉलिक्यूल्स तो फाइंड कर लूंगी, है ना। यहाँ से मेरे पास सॉरी नंबर ऑफ मोल्स तो आ जाएंगे, कोई वैल्यू आ जाएगी मेरे पास कि भाई इतने मोल्स जो हैं वो प्रेजेंट रहेंगे उस कंटेनर में, उस ट्यूब में, जब प्रेशर इतना हो गया, टेम्परेचर इतना और वॉल्यूम ऑफ कंटेनर कितना 2 लीटर। लेकिन मुझे यहाँ पे क्या फाइंड करना था, मुझे तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स फाइंड करने थे। तो number of molecules let's say मेरे पास आए एक्स मोल्स, है ना। तो मॉलिक्यूल्स में कैसे फाइंड करूंगी, मॉलिक्यूल्स फाइंड करने के लिए क्या होता है, number of moles multiplied by Avogadro's number. तो ये वैल्यू को आप क्या करोगे, एवोगैड्रोज नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे to find number of molecule. तो जब ये आप पूरी कैलकुलेशंस कर लेंगे, इन पूरी कैलकुलेशंस को करने के बाद आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा 4.8 10 टू द पावर 17 मॉलिक्यूल्स। ये आंसर आएगा आपके पास जब आप ये सारी कैलकुलेशंस कर लेंगे तो, है ना। तो मैंने ideal gas equation से क्या फाइंड किया, नंबर ऑफ मोल्स फाइंड किए, जिसको फिलहाल के लिए मैंने एक्स मान लिया, ठीक है, क्योंकि कैलकुलेशंस तो आपने करनी है, मैं तो बताऊंगी नहीं कैलकुलेशंस, ठीक है। और मॉलिक्यूल्स फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, यहां से जो मेरे पास मोल्स मैंने कैलकुलेट किए उसको मैं मल्टीप्लाई कर दूंगी किससे, नंबर एवोगैड्रोस नंबर से, to find total number of molecules of hydrogen gas, right. चलिए देखो कितना आसान क्वेश्चन था, है ना। बस अगर तुम क्वेश्चन की भावनाएं समझ गए ना कि भाई क्वेश्चन बेचारा सीधा सा तुमसे क्या कहना चाह रहा है, है ना। तो एक छोटा बच्चा जब होता है तो उसकी हमें क्या समझनी पड़ती है, वो तो सिर्फ रोता है, वो आपको ये नहीं बताएगा कि भाई मुझे भूख लगी है, मुझे प्यास लगी है, मुझे दर्द हो रहा है, है ना। ये आपको समझना पड़ेगा। तो भाई क्वेश्चन बेचारा यहाँ बैठा हुआ है, तुम्हें उससे उगलवाना है, तुम्हें उससे इंफॉर्मेशन निकालनी है कि भाई क्वेश्चन की भावनाएं क्या है, क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है और क्वेश्चन ने अपने पास क्या दबा के रखा है, क्या इंफॉर्मेशन दबा के रखी है। तो वो इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना और उस इंफॉर्मेशन से जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वो फाइंड करना, ये आपको समझना है। बस अगर इतना समझ गए तो फिर क्या है, फिर तो दुनिया हमारे कदमों में है ना। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, <clears throat> अगला क्वेश्चन है हमारे पास 2.035 gram of nitrogen, uh, of hydrogen produces a pressure of 1.015 atm in a 5 liter container at minus two double one point seven six degree Celsius. What will be the temperature in Celsius if uh, an additional 2.09 uh, gram of hydrogen is added to the container and the pressure increases to 3.015 atm? Question में भाई ये कह रहा है कि मेरे पास एक कंटेनर है और उस कंटेनर के अंदर मेरे पास इतनी हाइड्रोजन गैस है जिसका प्रेशर कितना है इतना है, और जिसकी वॉल्यूम कितनी है इतनी है, और जिसका टेम्परेचर कितना है इतना है। अब कह रहे हैं कि उसी कंटेनर का मुझे बताना है क्या टेम्परेचर हो जाएगा अगर मैं उसके अंदर इतनी गैस और ऐड कर दूं, है ना। अगर मैं क्या कर दूं, उसमें इतनी गैस और ऐड कर दूं तो नया टेम्परेचर क्या होगा। अगर नया, अगर ये इतनी गैस हाइड्रोजन ऐड और करने के बाद मेरे पास जो प्रेशर है वो इंक्रीज होकर हो गया इतना, ठीक है। अब भाई यहाँ पर मैं क्या कह सकती हूँ, देखो मेरे पास मुझे टेम्परेचर कैलकुलेट करना है, है ना। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के हमारे पास दो तरीके हैं, ठीक है। पहला तरीका क्या है कि मैं यहाँ पे क्या कर लूँ, ठीक है, दो तरीके हैं, लेकिन जो सेकंड वाला है मैं चलो वही बता देती हूँ क्योंकि अननेसेसरली <clears throat> कंफ्यूजन में नहीं पड़ते हैं हम, ठीक है। पहली वाली इंफॉर्मेशन का कोई काम नहीं है, है ना। क्यों? क्योंकि उसी कंटेनर के अंदर आपने क्या कर दिया, दोबारा से गैस ऐड कर दी, उसी कंटेनर के अंदर हमारे पास हमें फाइनल प्रेशर भी दिया हुआ है, ठीक है। वॉल्यूम तो सेम रहेगी, एक कंटेनर जो है मेरे पास, ठीक है, उसकी वॉल्यूम तो क्या रहेगी, सेम रहेगी। अब उसमें क्या है ना भाई, जैसे मेरे पास आप इसको ऐसे समझ लो कि आ, मेरे पास ना एक आ, क्या ले लें जिसका वॉल्यूम होता है, है ना। मेरे पास एक बड़ा सा बक्सा है, उस बक्से की वॉल्यूम फाइव लीटर है। अब मेरी मर्जी है ना कि उस फाइव लीटर के अंदर मैं एक लीटर सामान रखूं, एक लीटर दूध के पैकेट्स रख दूं, या मैं पांच के पांच लीटर दूध के पैकेट रख दूं, तो वो तो मेरे पे डिपेंड करता है ना कि मुझे कितना अमाउंट उसमें रखना है। पर हाँ, मैक्सिमम मैं कितना अमाउंट पुट कर सकती हूँ, फाइव लीटर। तो चाहे मैं इतनी गैस उसके अंदर ऐड करूँ तब भी गैस की वॉल्यूम सेम रहेगी कंटेनर के वॉल्यूम के जितना, विच इज फाइव लीटर। और अगर मैंने इतनी गैस और ऐड कर दी तब भी जो टोटल गैस की वॉल्यूम है वो कितनी रहेगी, वॉल्यूम ऑफ कंटेनर के इक्वल, है ना। तो इस चीज को हमेशा ध्यान में रखना that volume of gas is always equal to volume of container. ये हमेशा किसके इक्वल होता है, वॉल्यूम ऑफ कंटेनर के। तो हम कभी-कभी कंफ्यूज इस चीज में हो जाते हैं कि मोल्स क्या है गैस के और वॉल्यूम क्या है, है ना। मोल्स जो होते हैं गैस के वो चेंज होंगे इस क्वेश्चन में, ऐड कर दिया ना आपने कुछ गैस को, लेकिन वॉल्यूम चेंज नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम ऑफ गैस, भाई गैस को अगर आप एक बड़े से कमरे में रखोगे तो गैस की वो बड़ी से कमरे की वॉल्यूम हो जाएगी, उतनी ही गैस को अगर मैं एक छोटे से बक्से में डाल के रख दूं तो उस छोटे से बक्से जितनी वॉल्यूम हो जाएगी उस गैस की, है ना। तो वॉल्यूम ऑफ गैस जो है वो अमाउंट पे डिपेंड नहीं करती, वो डिपेंड करती है कंटेनर, जिस कंटेनर में आपने उस गैस को रखा है उसकी वॉल्यूम पे डिपेंड करती है, है ना। तो चलिए क्वेश्चन में हमें क्या दिया है कि अब मैं टोटल मोल्स बात कर लेती हूँ या मैं टोटल हाइड्रोजन गैस की बात कर लेती हूँ कि टोटल हाइड्रोजन गैस का मेरे पास मास कितना है, 2.035 प्लस 2.099 ग्राम्स, ठीक है। इतना मेरे पास टोटल हाइड्रोजन गैस का मास हो गया, राइट। अब अगर मैं यहां से इसको कैलकुलेट करके देखना चाहूं, ठीक है, तो इसका जो टोटल मास हो जाएगा मेरे पास वो कितना हो गया, सो 2.035 प्लस 2.099, this is equal to <clears throat> This is equal to 4.134 gram, which is approximately equal to 4 grams, है ना, अप्रोक्सीमेटली 4 ग्राम्स के इक्वल है। तो यहाँ से मैं मोल्स फाइंड कर सकती हूँ हाइड्रोजन के, गिवन मास अपॉन हाइड्रोजन का मोलर मास कितना होता है, दो हाइड्रोजन एटम्स का मोलर मास हो गया 2। तो अप्रोक्सीमेटली मेरे पास यहाँ से वैल्यू आ गई कि भाई जब मैंने दोनों बारी मैंने गैस को ऐड कर दिया, ठीक है, हाइड्रोजन को ऐड कर दिया, तो मेरे पास जो फाइनल मोल्स कैलकुलेट होकर आए टोटल मोल्स वो कितने हैं हाइड्रोजन के, 2 मोल। और उन 2 मोल्स की जो वॉल्यूम है मेरे पास, ठीक है, वो वॉल्यूम मेरे पास कितनी हो गई, वॉल्यूम है मेरे पास 5 लीटर। टेम्परेचर मुझे यहां से फाइंड करना है, ठीक है, और दोनों गैसेस को ऐड करने के बाद जो फाइनल प्रेशर हो गया था वो था 3.015 ATM। This is the final pressure जब हमारे पास दोनों बारी की गैसेस प्रेजेंट होगी उस कंटेनर में। तो अब मुझे क्या करना है, मोल्स है मेरे पास, वॉल्यूम है मेरे पास, प्रेशर है मेरे पास, टेम्परेचर फाइंड करना है। तो अगेन हम अपनी फेमस ideal gas equation का एप्लीकेशन करेंगे, ठीक है। प्रेशर हो गया 3.015, वॉल्यूम मुझे कैलकु-, सॉरी, वॉल्यूम मुझे दिया हुआ है क्वेश्चन में 5, नंबर ऑफ मोल्स की अगर मैं बात करूं तो टोटल मोल्स मेरे पास कितने हैं 2 मल्टीप्लाइड बाय 0.0821 और टेम्परेचर मुझे कैलकुलेट करना है। तो यहां से बस आप जो टेम्परेचर फाइंड करेंगे वो वैल्यू देख लीजिएगा, वो वैल्यू जब आप कैलकुलेट करेंगे तो केल्विन में आएगी और उसमें से अगर मैं 273 को माइनस कर दूं तो मेरे पास टेम्परेचर आ जाएगा डिग्री सेल्सियस में। क्योंकि क्वेश्चन में जो आंसर पूछा है वो डिग्री सेल्सियस में पूछा है, तो मुझे ध्यान ये देना है कि यहां से जो मैं कैलकुलेशंस करके आंसर कैलकुलेट करूंगी वो केल्विन में आएगा, और अगर यही बात मैं डिग्री सेल्सियस की बात करूं तो आप माइनस टू सेवेंटी थ्री करके कर सकते हो। तो यहां से जो केल्विन में आंसर आएगा वो इतना होगा और इसमें से आप क्या कर दो, 273 को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो ये आंसर आपके पास हो जाएगा डिग्री सेल्सियस में, बस, ठीक है। तो बस ये यूनिट कन्वर्जन्स का ध्यान दीजिएगा। अगर आपने सिर्फ केल्विन तक आंसर छोड़ दिया तो आपका आधा नंबर कट जाएगा। क्यों? क्योंकि आपसे जो आंसर पूछा है वो किस में पूछा है, डिग्री सेल्सियस में पूछा है। तो फाइनली आप क्या दोगे, अपनी जो फाइनल आंसर दोगे वो किस में देना चाहिए आपको, डिग्री सेल्सियस में देना चाहिए, समझे। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, राइट। अगला क्वेश्चन है मेरे पास, calculate the density of freon 12। Freon 12 क्या है? फ्रियॉन आपका एक क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है, सीएफसी जिसको बोलते हैं ना, जो आपके एसी के कूलेंट होते हैं, जो, आ, फ्रिज में रेफ्रिजरेंट होता है, जो ठंडा करता है बेसिकली, गैस कहते हैं ना, एसी में गैस भरी हुई है, फ्रिज में गैस है जो ठंडा करती है चीज़ों को, है ना, तो ये वो ठंडी वाली, वो ठंडा करने वाली गैस है ना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसका फॉर्मूला कितना है, C F two C L two. हमें इसकी डेंसिटी बतानी है इतने टेम्परेचर पे और इतने प्रेशर पे। लो भाई प्रधानमंत्री जी आ गए, है ना, प्रधानमंत्री वाला कॉन्सेप्ट आ गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमसे किसके बारे में पूछा है, डेंसिटी के बारे में पूछा है। डेंसिटी हमें कैलकुलेट करनी है और हमें क्या दिया हुआ है, हमें टेम्परेचर दिया हुआ है कितना, 30 डिग्री सेल्सियस। और 30 डिग्री सेल्सियस का मतलब कितना हो गया, 30 प्लस 273 कितना हो जाएगा बोलो भाई, 303 केल्विन।
राइट। और जो प्रेशर मुझे दिया हुआ है यहाँ पे दिया हुआ है 0.954 एटीएम। अब जो मेरा फॉर्मूला है, है ना, क्योंकि मुझे डेंसिटी बताना है, पीटी और डेंसिटी में फॉर्मूला मेरे पास क्या है, PM is equal to D R T, D R T, ठीक है। तो P है मेरे पास, D मुझे कैलकुलेट करना है, R की वैल्यू मुझे पता होती है, T मेरे पास है, मुझे M चाहिए। M क्या है, मोलर मास ऑफ गैस, है ना। तो CF2Cl2 का मोलर मास यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। कार्बन का मास होता है 12, एक फ्लोरीन का मास कितना होता है 19, और 19 इंटू टू कितना हो गया मेरे पास 38, और दो क्लोरीन का मास यहां से कितना हो जाएगा मेरे पास, एक क्लोरीन का मास कितना होता है एटॉमिक मास 35.5, तो दो क्लोरीन का मास मेरे पास कितना हो गया 71। ठीक है भाई, कैलकुलेशंस देख लेना, कभी कभी गलती हो जाती है प्लस माइनस में, है ना। ओके <clears throat> देखिए इतना ही आएगा क्या, है ना, 38 और 2 10, 10 और 1 कितना हो गया 11, और 8 9 10 11 12, सही 121 ग्राम्स, है ना। अब तो बस फॉर्मूला में वैल्यू पुट करनी है, तो P की वैल्यू कितनी है मेरे पास 0.954, मोलर मास मैंने यहाँ से फाइंड कर लिया, कितना फाइंड किया मैंने मोलर मास की वैल्यू, मोलर मास की वैल्यू मेरे पास आई थी 121 ग्राम्स, ठीक है। मोलर मास की वैल्यू मेरे पास कितनी आई 121। डी मुझे यहां से फाइंड करना है, ठीक है। आर की वैल्यू 0.0821 एंड टेम्परेचर हो गया 303 केल्विन। तो बस ये कैलकुलेशंस आप कर लीजिएगा, ये कैलकुलेशन जब कर लेंगे तो आपके पास डी की वैल्यू लगभग आएगी 4.64। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो आप डेंसिटी कैलकुलेट करोगे इन यूनिट से, तो यूनिट्स आपको क्या मिलेंगी, ग्राम पर लीटर मिलेंगी। सो फाइनली आंसर ग्राम पर लीटर भी दिया हो सकता है और एक लीटर डेसीमीटर क्यूब के इक्वल भी होता है, है ना। तो ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब दिया हो तो भी चलेगा, है ना, बोथ मीन सेम, राइट। चलिए भाई, ये हो गया हमारा अगला क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> ठीक है। ये डेंसिटी वाला क्वेश्चन था, डेंसिटी वाली मॉडिफाइड ideal gas equation को सॉल्व करके लगा के मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा, ठीक है, ओ फिर से एक बड़ा सा क्वेश्चन है ना। क्वेश्चन से घबराना नहीं है बच्चों, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं घबराना है क्वेश्चन से। एक एक स्टेटमेंट को बहुत इत्मीनान से, ठीक है, बहुत आराम से प्यार से पढ़ना है, है ना। तो ये क्वेश्चन हमें प्यार से देखो क्या बोल रहा है। हैव यू एवर वंडर्ड, आपने कभी ये सोचा है, what the pressure is, what the pressure is under the glass bell jar, bell jar sorry, when the vacuum pump is turned on, है ना। एक ग्लास का जो जार है मेरे पास, है ना, एक ग्लास का बेल शेप्ड जार है मेरे पास, इसमें मैंने क्या किया, इसको कनेक्ट कर दिया वैक्यूम पंप से, तो प्रेशर कितना होगा। तो पहले पार्ट का आंसर है भाई, देखो प्रेशर क्या होता है जब वैक्यूम की हम बात करते हैं, जब मैंने इस ग्लास जार से वैक्यूम पंप को कनेक्ट कर दिया तो क्या होगा, pressure inside the jar will become zero है ना, इवैक्यूएटेड फ्लास्क हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, यस, प्रेशर हमने बिल्कुल सोचा है और हम सोचकर इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि अगर हमारे पास प्रेशर जो, सॉरी, जो ग्लास जार है वो वैक्यूम में है, ठीक है, उसमें कोई चीज भी, जब कोई एयर नहीं है, जब कोई गैस नहीं है, तो प्रेशर कहाँ का होगा, है ना। तो जब भी हम वैक्यूम की बात करते हैं, इवैक्यूएटेड फ्लास्क की बात करते हैं, तो प्रेशर की वैल्यू कितनी हो जाती है भाई, जीरो हो जाती है। आगे क्या क्वेश्चन कहना चाह रहा है समझते हैं। One way to measure it would be see how a balloon changes when it is inside, है ना। एक तरीका यहाँ पर क्या है मेजर करने का कि मैंने यहाँ पे ना एक बलून डाल दिया इसके अंदर और इस बलून के बाद मैंने यहाँ पे वैक्यूम से इसको कनेक्ट कर दिया, तो मैं क्या देखूँगी धीरे धीरे क्या होगा, बलून क्या होगा, श्रिंक करने लगेगा, है ना। तो उस बलून के इन्फ्लेशन रेट से मैं बता सकती हूँ कि भाई प्रेशर कितना चेंज हो रहा है। अल्टीमेटली फाइनली तो जीरो होना ही है, है ना। So at the beginning of the experiment, you note that the volume of balloon is 560 ml under standard pressure. ठीक है, बलून जो है देखो, जब हम प्रेशर कम कर रहे हैं, वैक्यूम लगाने का क्या मतलब है, हम क्या कर रहे हैं, प्रेशर को कम कर रहे हैं, और बॉयल्स लॉ क्या कहता है कि प्रेशर और वॉल्यूम होते हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो आप क्या देखेंगे कि वॉल्यूम धीरे धीरे, वॉल्यूम जो है बलून की वो बढ़ती जा रही है, बलून एक्सपैंड होता जा रहा है, बलून इन्फ्लेट होता जा रहा है। तो कह रहे हैं कि at the beginning of the experiment you note that the volume of balloon is इतना, ठीक है, under standard pressure. Standard pressure में जो स्टैंडर्ड प्रेशर का मतलब समझते हो ना, स्टैंडर्ड प्रेशर का मतलब हो गया वन एटीएम भी ले सकते हो, वन बार भी ले सकते हो, है ना। लगभग दोनों की वैल्यू सेम होती है तो कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो आप यहाँ पे कह रहे हैं कि स्टैंडर्ड प्रेशर में जो वॉल्यूम है बलून की वो कितनी है, 560 ml है। सो अगर आपने क्या किया, अगर आपने वैक्यूम पंप को चालू कर दिया तो प्रेशर क्या होगा, धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा जो ग्लास जार है उसके अंदर का, और जब प्रेशर कम होता है तो वॉल्यूम बढ़ती है, बलून इन्फ्लेट करेगा, और बलून की वॉल्यूम इन्फ्लेट होकर कहाँ पहुंच गई, 780 ml पर पहुंच गई। सो पूछ रहा है कि what is the pressure inside the bell jar at this point. तो जब बलून की वॉल्यूम इतनी है, मुझे उस टाइम पे बताना है कि प्रेशर कितना होगा जार के अंदर। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या-क्या बदल रहा है, है ना, क्या-क्या चीजें बदल रही हैं, क्या-क्या बदल रहा है, प्रेशर बदल रहा है क्योंकि आपने वैक्यूम पंप कनेक्ट किया है, वैक्यूम पंप से आप क्या कर रहे हो, प्रेशर को चेंज कर रहे हो। और क्या चेंज हो रहा है यहाँ पे हमारे पास, और दूसरी चीज जो चेंज हो रही है वो चेंज हो रही है यहाँ पे हमारे पास वॉल्यूम, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर हम कॉन्स्टेंट रख रहे हैं, टेम्परेचर के बारे में कुछ दिया नहीं है, मतलब बाय डिफॉल्ट आपको ये सोचना है कि टेम्परेचर कॉन्स्टेंट है, ठीक है। और <clears throat> number of moles inside the balloon will also be remain same, है ना। एयर है या जो भी चीज है, जो भी गैस है, उसके मोल्स तो सेम होंगे क्योंकि वॉल्यूम आपका कंटेनर या जो भी आपका ये बलून है ये क्या है, बंद है, है ना। तो ये जो अगर बंद है तो बाहर निकलने के लिए कोई चीज ही नहीं बची एयर के लिए या गैस के लिए, है ना। तो इसीलिए जो बलून के अंदर की मैं कंडीशन की बात करूँगी तो बलून के अंदर की जो मेरे पास कंडीशन है उसमें नंबर ऑफ मोल सेम रहेंगे, है ना। तो PV is equal to nRT, ठीक है।
अब आप देखो, जैसा मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया था, जो चीजें चेंज हो रही है उनको एक तरफ कर दो और जो चेंज नहीं हो रही है उनको एक तरफ कर दो। तो P जो है, ठीक है, ये हमारे पास चेंज हो रहा है, V जो है वो चेंज हो रहा है, बाकी ये तीनों वैल्यूज क्या है हमारे पास, कांस्टेंट है। तो ये मैंने लिख दिया this is equal to constant. तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकती हूँ, that P1 V1 is equal to P2 V2। अब इनिशियल प्रेशर देखो क्वेश्चन में कितना गिवन है, स्टैंडर्ड प्रेशर मतलब 1 ATM है ना, इसको मैं 1 मान लेती हूँ। और इनिशियल वॉल्यूम मेरे पास कितनी है, 560। इस तरह के क्वेश्चंस में आपको लीटर्स में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोनों वॉल्यूम एमएल में दी है। आप चाहोगे भी तो इसको लीटर में कन्वर्ट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, ठीक है। P2 मुझे यहाँ से कैलकुलेट करना है और फाइनल वॉल्यूम कितनी है मेरे पास, 780 ml। इसको भी क्योंकि मुझे अगर लीटर में कन्वर्ट करना है तो देखो ये सामने सामने से कैंसिल आउट हो ही जाएंगे। तो यहाँ से आप बता सकते हो कि P2 की वैल्यू हमारे पास कितनी होगी। तो यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो P2 की वैल्यू जो आपको कैलकुलेट करके मिलेगी, सो P2 की वैल्यू जो आपको मिलेगी वो लगभग मिलेगी 0.71 ATM के अप्रॉक्स, राइट। ठीक है, देखो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, क्वेश्चन जितना लेंथी था सॉल्यूशन उसका उतना ही सिंपल था, है ना। तो यूजुअली हमारा माइंडसेट होता है कि एक भारी भरकम सा बड़ा सा क्वेश्चन होगा तो उसका जो सॉल्यूशन होगा ना वो भी बहुत बड़ा सा होगा, बट एक्चुअल में ना उल्टा होता है। पता है एक्चुअल में जितना बड़ा सा हमें क्वेश्चन दिखता है ना वो वो कहते हैं ना खोदा पहाड़ और निकली चुहियां, है ना। तो इतना बड़ा, बड़ा पहाड़ खोदा ये सोच के कि भाई खजाना मिलेगा इसके अंदर से, तो लेकिन मिला क्या, एक छोटा सा चूहा है ना, एक छोटी सी चुहिया। तो वही चीज़ है कि इतना बड़ा क्वेश्चन लेकिन सॉल्यूशन सबसे आसान, सॉल्यूशन बिल्कुल सिंपल है ना। तो क्वेश्चन को वही बात मैं दोबारा से दोहराऊंगी कि क्वेश्चन को देख के हमें घबराना नहीं है, क्वेश्चन कैसा भी हो, क्वेश्चन आपको जितना बड़ा क्वेश्चन होगा देखो उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको वो दे रहा होगा, है ना। तो इन्फॉर्मेशन देकर हमने बड़ी सिंपल तरीके से इसका आंसर फाइंड कर लिया, P2 की वैल्यू हमने फाइंड कर ली, राइट। चलिए <clears throat> ओके, सो आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन हम जो डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है, देखिए पढ़िएगा। An open vessel at 27 degree Celsius is heated, है ना, until three by five, uh, uh, fifth of gas in the air has been expelled, ठीक है, assuming that Uh, assuming that the volume of the vessel remains constant, we need to find out the temperature at which the vessel is heated. पहला part of the question. दूसरा पार्ट क्या है, the temperature at which half of the air escapes out. चलिए भाई, ठीक है, समझते हैं क्वेश्चन की भावनाओं को। तो क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है भाई, क्वेश्चन कह रहा है कि मेरे पास एक ओपन वेसल है, एक ओपन वेसल का मतलब उसके ऊपर ढक्कन नहीं लगा है, लिड नहीं लगी है, और उसको मैं ना क्या कर रही हूँ, उसमें उसको हीट कर रही हूँ, ठीक है। और इस वेसल के अंदर क्या भरी हुई है, एयर भरी हुई है, ठीक है। तो मैं इस वेसल को कब तक हीट कर रही हूँ, पहले जो टेम्परेचर था इस वेसल का वो कितना था, 27 डिग्री सेल्सियस, और इस वेसल को मैं हीट कर रही हूँ। कब तक हीट कर रही हूँ? जब तक थ्री बाय फाइव जो एयर है, three by five times of the air जो है वो बाहर नहीं चली जाती इस कंटेनर से। तो मुझे बताना है कि जब थ्री बाय फाइव एयर, ये जो टोटल एयर थी इसकी थ्री बाय फाइव एयर इस कंटेनर से बाहर चली गई, तो अब मुझे ये बताना है कि भाई कब तक मुझे इस वेसल को हीट करना पड़ेगा कि थ्री बाय फाइव टाइम जो एयर है वो बाहर चली जाए कंटेनर से, है ना। चलिए अब देखो क्या क्या चेंज होता है जब हम एक ओपन वेसल में हीटिंग करते हैं, है ना। एक पॉइंट नोट डाउन कीजिएगा नोट बना के कि जब आप हीटिंग करते हो ओपन वेसल में, ठीक है, हीटिंग इन ओपन वेसल क्या क्या बदलता है और क्या क्या सेम रहता है। तो जब आप हीटिंग करते हो ओपन वेसल में तो प्रेशर क्या रहता है, कांस्टेंट, ठीक है। वॉल्यूम क्या रहेगी, क्या इस कंटेनर की वॉल्यूम बदल जाएगी हीट करने से? क्या ये जो बीकर था ये श्रिंक हो जाएगा या ये एक्सपैंड हो जाएगा? नहीं भाई, कांच का बना है, ठीक है। तो वॉल्यूम भी क्या रहेगी गैस की, कांस्टेंट रहेगी। क्यों? क्योंकि कंटेनर की वॉल्यूम कांस्टेंट है और वॉल्यूम ऑफ कंटेनर और वॉल्यूम ऑफ गैस बराबर होते हैं, बिल्कुल होते हैं। नंबर ऑफ मोल्स क्या होंगे चेंज, वो तो दिख ही रहा है क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये चीजों के बारे में आपको ध्यान रखनी है और ऑब्वियसली हीटिंग कर रहे हो तो टेम्परेचर भी क्या होगा, चेंज होगा। अब मैं अपनी ideal gas equation का सहारा ले लेती हूँ भाई, हारे का सहारा, ideal gas equation PV is equal to nRT। तो P यहाँ पे कांस्टेंट, V यहाँ पे कांस्टेंट, R यहाँ पे कांस्टेंट, क्या चेंज हो रहा है, N इंटू टी, है ना। N और T चेंज हो रहा है, बाकी सब किसके इक्वल है, कांस्टेंट के इक्वल, है ना। तो एन टी को एक साथ छोड़ दो, बाकी सब कांस्टेंट हो गए। तो क्या मैं यहां से बोल सकती हूँ that N one T one will be equal to N two T two, yes और नो? क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि number of moles into temperature पहले वाले और बाद वाले दोनों आपस में इक्वल होंगे? बिल्कुल हाँ, जी हाँ, बिल्कुल बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इनिशियल टेम्परेचर कितना था, 27 डिग्री सेल्सियस, और फाइनल टेम्परेचर मुझे यहाँ पे कैलकुलेट करना है, और वो कौन सा टेम्परेचर है जब गैस थ्री बाय फाइव बाहर चली गई, है ना। अब आप ये मान के चलो कि जो इनिशियल मोल्स है ना वो गैस के वो वन थे, हम मान के चल लेते हैं, कुछ भी वैल्यू मान सकते हो आप, आंसर सेम मिलेगा, बट इजी कैलकुलेशन के लिए मैं मान लेती हूँ कि मेरे पास जो इनिशियल मोल्स थे ना वो कितने थे, वन मोल, ठीक है। और टेम्परेचर कितना था मेरे पास, 27 डिग्री सेल्सियस, मतलब 300 केल्विन, ठीक है। अब T2 मुझे यहाँ से फाइंड करना है और N2 कितना हो जाएगा बोलो, N2 मतलब यहाँ पे एक चीज का बहुत खास ख्याल रखिएगा, N2 का यहाँ पर क्या मतलब है, जो एयर बच गई कंटेनर में जिस पे आप ideal gas equation अप्लाई कर रहे हो, है ना। इसमें हम गलती क्या करते हैं, थ्री बाय फाइव एयर्स तो बाहर गई है, हम यहाँ पे थ्री बाय फाइव डाल देते हैं, बट नहीं, थ्री बाय फाइव एयर तो बाहर चली गई ना, ठीक है। बची कितनी, जितनी पहले थी माइनस थ्री बाय फाइव, ठीक है। तो कितना हो गया ये टू बाय फाइव, है ना। जितने भी इनिशियल मोल्स थे उसके टू बाय फाइव मोल्स जो है अभी भी कंटेनर में बचे हैं, थ्री बाय फाइव बाहर चले गए, टू बाय फाइव बचे हैं, है ना। तो ये एन टू क्या है, एयर लेफ्ट, ठीक है, ये ध्यान रख लेना, ये ध्यान से नोट कर लेना, एयर लेफ्ट इन वेसल, उस वेसल के अंदर जितनी एयर बचेगी ये वो एयर है, ना कि वो एयर जो कंटेनर से बाहर चली गई है, है ना। तो T2 की वैल्यू हमें यहाँ से कैलकुलेट करनी रहेगी। तो T2 की वैल्यू यहाँ से मैं कैसे फाइंड कर सकती हूँ, देखिएगा N1 1 हो गया, T1 कितना हो गया 300, N2 की वैल्यू कितनी है 2/5 और T2 मुझे यहाँ से कैलकुलेट करना है, तो कितना हो गया 1500/2, मतलब T2 की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ से 750 केल्विन। अब आप देख लीजिएगा क्वेश्चन में कि आंसर आपसे केल्विन में पूछा है कि डिग्री सेल्सियस में पूछा है, उसी हिसाब से आप फाइनल आंसर बता देंगे। डिग्री सेल्सियस में पूछा है तो इसमें से 273 को माइनस कर दीजिए, राइट। चलिए second part of the question is the temperature at which half of air escapes. अब मैंने क्या किया ना, जितने भी टोटल मोल्स थे उन टोटल मोल्स में से मैंने आधी एयर को बाहर भेज दिया। अब आधी को बाहर भेज दिया तो बची कितनी, आधी एयर बची, है ना। तो बी पार्ट में भी हम सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे, N one T one is equal to N two T two. Let's assume कि इनिशियल मोल्स 1 थे, इनिशियल टेम्परेचर 300 केल्विन है, आधी एयर को जब आपने बाहर भेज दिया कंटेनर से तो बचे कितने, आधे ही तो मोल्स बचे ना, ठीक है। तो हाफ मोल्स बाहर गए, हाफ बच गए, और T2 मुझे यहां से बताना है, बड़ा इजी आंसर है, T2 हो गया 600 kelvin. So this is our answer to part A and part B. बोलिए कोई मुश्किल है ना, तो इतना आसान सी बात थी, ऐवें ही घबरा रहे थे हम, राइट। चलिए <clears throat> तो हाँ, आज की क्लास के लिए इतना ही था, है ना। हमने लगभग मैंने कोशिश की है कि जितने पॉसिबल numericals या जितने टाइप के numericals बन सकते थे, करा सकती थी, मैंने कराए, ठीक है। अब देखो बात सिर्फ इतनी सी है कि मैंने क्वेश्चंस करा दिए, अब आप बोलो कहीं कि मैम एग्जैक्ट क्वेश्चन तो नहीं आया, है ना। तो अप्रोच जो है, ठीक है, जितने टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो लगभग यही है। हो सकता है क्वेश्चन को बताने का स्टेटमेंट थोड़ा अलग हो जाए, है ना। तो बस वही बात आपको ध्यान से, है ना, बहुत शांति से क्वेश्चन की बात को सुनना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्या गिवन है, ये समझ गए, और उन सारी चीजों को मिला के बस ये देख लीजिएगा कि क्या इक्वेशन बनती है आपके पास, तो ये भी आपको पता चल जाएगा कि क्या फॉर्मूला आपने अप्लाई करना है, और बस सिंपल मैथ्स लगा के आपको क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है, है ना। तो पढ़ते रहिए ध्यान से, है ना, ख्याल रखिए अपना। हम मिलेंगे अब अगले ऐसे किसी लेक्चर में, है ना। और अगर आपको लगता है कि किसी टॉपिक, ऐसे किसी स्पेसिफिक टॉपिक के आ, नोट्स की या अप्रोच की, है ना, कैसे उसको सॉल्व करना है, इसकी ज़रूरत है, तो आप ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में लिख के। तो हम क्या करेंगे, अगली बारी हम वो लेक्चर हम टेकअप कर सकते हैं, वो टॉपिक टेकअप कर सकते हैं। और <clears throat> एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगी कि जो भी हम यहाँ पे कंटेंट डिस्कस कर रहे हैं इन सब के और कुछ एडिशनल आपको नोट्स अगर चाहिए तो वो आपको मिलेंगे adda247 की ऐप पे। आपको करना क्या है, सिर्फ adda247 की ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करनी है और वहाँ पे आपको हर चैप्टर से रिलेटेड नोट्स, क्विज, सब कुछ, है ना, सारा कंटेंट आपको वहाँ पर मिलेगा, राइट। चले अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।